Bollywood में कई सितारे ऐसे हैं जो कि bharat में रहते हैं, यहाँ की फिल्मों में काम करते हैं, करोड़ों लोगों के दिलों पर राज करते हैं, लेकिन इन सितारों का जन्म bharat में नहीं हुआ, विदेश की धरती पर ये पैदा हुए। भले ही इनकी जन्मभूमि bharat नहीं है, लेकिन इन्होंने कर्मभूमि bharat को बनाया। कुछ ऐसे ही मशहूर सितारों की बात करेंगे जिनका जन्म विदेशों में हुआ। सबसे पहले बात दीपिका की। Deepika padukone जो पली बड़ी बेंगलुरु में है, लेकिन उनका जन्म कोपेनहेगन यानी कि डेनमार्क में हुआ, इसलिए उनके पास लंबे समय तक डेनिश पासपोर्ट रहा। दीपिका का जन्म पाँच जनवरी उन्नीस सौ छियासी को डेनमार्क में हुआ था। दीपिका के जन्म के कुछ दिन बाद उनके मम्मी पापा इंडिया आ गए थे। आलिया भट्ट का जन्म ब्रिटेन में हुआ था। आलिया की नानी जर्मन है और नाना कश्मीरी पंडित। आलिया के जन्म के वक्त सोनी राजदान यू के अपनी मम्मी के पास चली गई थी। पंद्रह मार्च उन्नीस सौ तिरानवे को आलिया का जन्म हुआ था। आलिया ब्रिटिश नागरिक हैं और उनके पास ब्रिटिश पासपोर्ट है। आलिया की मम्मी सोनी राजदान भी ब्रिटिश नागरिक हैं। KatrinaKaif मूल रूप से यू के की रहने वाली हैं। सोलह जुलाई उन्नीस सौ तिरासी को कटरीना का जन्म हांगकांग में हुआ। कटरीना का बचपन दुनिया के कई देशों में बीता, लेकिन वो इंडिया में वर्क परमिट पर रहती हैं। कटरीना कई सालों से bharat में हैं, लेकिन उन्होंने यहाँ की नागरिकता नहीं ली है। jacqueline fernandez पिछले दस सालों से bharat में हैं। जैकलिन श्रीलंका की नागरिक हैं। उनके पास पासपोर्ट भी वहीं का है। जैकलिन का जन्म ग्यारह अगस्त उन्नीस सौ पचासी को बहरीन में हुआ था। जैकलिन के पूर्वज कनाडा, मलेशिया और श्रीलंका से हैं। sunny leone भले ही इंडिया में खूब पॉपुलर हो, वो पिछले कई सालों से मुंबई में रह रही हों, लेकिन वो कनाडा की निवासी हैं। सनी का जन्म तेरह मई उन्नीस सौ इक्यासी को कनाडा के सरनिया में हुआ। सनी के माता-पिता भारतीय मूल के कैनेडियन हैं। अस्सी और नब्बे के दशक की मशहूर एक्ट्रेस नीलम का जन्म नौ नवंबर उन्नीस सौ अड़सठ को हांगकांग में हुआ था। नीलम एक बिजनेस फैमिली से थी और बाद के दिनों में वो बैंकॉक में रहने लगी थी। नीलम जब एक बार मुंबई घूमने आई थी तब उन्हें डायरेक्टर रमेश बहल ने जवानी फिल्म का ऑफर दिया था। यहीं से उनके bollywood करियर की शुरुआत हुई थी। नरगिस फाखरी पाकिस्तानी मूल की अमेरिकन नागरिक हैं। उनका जन्म बीस अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तर को न्यूयॉर्क में हुआ था। नरगिस का करियर bollywood में अच्छा नहीं चला तो वो वापस चली गई हैं। नब्बे के दशक की ब्यूटी क्वीन मनीषा कोइराला bollywood की मशहूर एक्ट्रेस रही हैं। सोलह अगस्त उन्नीस सौ सत्तर को नेपाल में जन्मी मनीषा कोइराला के दादा नेपाल के प्रधानमंत्री थे। मनीषा ने अपनी पढ़ाई लिखाई bharat में ही की और फिर फिल्म इंडस्ट्री में करियर बनाया। फिलहाल वो मुंबई में ही रह रही हैं। bollywood एक्टर आमिर खान के भतीजे इमरान खान के पास भी अमेरिकन पासपोर्ट है। इमरान के पापा दीपक पाल अमेरिकन नागरिक हैं। इमरान का जन्म तेरह जनवरी उन्नीस सौ तिरासी को अमेरिका में ही हुआ था और उनकी पढ़ाई लिखाई भी वहीं हुई थी। इमरान भले ही मुंबई में रहते हैं, लेकिन वो अमेरिकन हैं। Bureau report, E twenty four.